रॉयल एनफील्ड और Rolls Royce ये ऐसे दो ब्रांड हैं दोस्तों जो इंडिया में सबसे बेहतर माने जाते हैं। आज के वीडियो में दोस्तों हमारा दावा है कि इस वीडियो के अंत तक इतना ज़बरदस्त वैल्यू एडिशन होगा आपका इन ब्रांड्स के बारे में कि किस तरीके से इन ब्रांड्स ने ये मुकाम हासिल किया, जिसको हम लोग ब्रांड्स का भोकाल या brand value भी कहते हैं, उसकी जर्नी क्या थी इन लोगों की। नमस्कार दोस्तों, Right to Shiksha में आपका स्वागत है। Right to Shiksha एक लर्निंग प्लेटफॉर्म है जो सिर्फ फैक्ट के बेसिस पे और रिसर्च के बेसिस पे दोस्तों अपने वीडियोस बनाता है। आज हम आप लोगों को बताएंगे दोस्तों कि किस तरीके से इन्होंने अपनी जर्नी कंप्लीट करी। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। रॉयल एनफील्ड और Rolls Royce दोनों दोस्तों बहुत ही बेहतरीन ब्रांड्स हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि दोस्तों इन्होंने किस तरीके से अपनी जर्नी कंप्लीट करी। रॉयल एनफील्ड दोस्तों अगर आप अपने दिमाग पर थोड़ा सा जोर डालेंगे तो आपको याद आएगा कि आपने इनका ऐड कहाँ देखा है। चलिए मैं आपको थोड़ा हेल्प करता हूँ। हो सकता है आपने इसका ऐड टीवी में देखा हो, हो सकता है आपने कभी मोबाइल सर्फ करने के दौरान इसका ऐड देखा हो, हो सकता है यूट्यूब ऐड के तहत आपने इसका ऐड देखा हो। पर दोस्तों सब गलत। आपको बताते हैं दोस्तों कि आपने इसका ऐड ऑलमोस्ट कहीं भी नहीं देखा है। रॉयल एनफील्ड अपना एडवर्टीज़मेंट किसी भी टीवी प्लेटफॉर्म पे नहीं करता है। कुछ मैगजीन में बशर्ते आपने देखा हो, पर आमतौर पर ये अपना एडवर्टीज़मेंट नहीं करते हैं दोस्तों। सेम चीज़ आप Rolls Royce में भी देख सकते हैं दोस्तों। आपने ऑडी का, बीएमडब्ल्यू का, मर्सिडीज़ का एडवर्टीज़मेंट टीवी पर या कई और जगहों पर देखा होगा, पर Rolls Royce का एडवर्टीज़मेंट शायद ही आपने कहीं देखा हो। दूसरे नंबर पे दोस्तों जो एक कॉमन बात ये दोनों शेयर करते हैं वो ये है कि ये अपना डिज़ाइन बहुत ही मुश्किल से चेंज करते हैं। फॉर एग्जांपल दोस्तों हम बात करते हैं बजाज की पल्सर की। तो देखिए दोस्तों पल्सर हर साल लॉन्च होती है और उसके डिज़ाइन में मॉडिफिकेशन होता है। रॉयल एनफील्ड ब्रांड क्या करता है दोस्तों कि वो अपने डिज़ाइन को इंटैक्ट रखता है, बहुत ही मुश्किल से चेंज करता है। अगर आप 1980s की रॉयल एनफील्ड की बाइक्स देखेंगे और आज 2020 की 40 साल के बाद की बाइक्स देखेंगे तो उसमें आपको दोस्तों ना के बराबर डिफरेंस दिखेगा। Rolls Royce भी दोस्तों इसी तरीके से अपनी गाड़ी का बहुत ही स्लाइटली मॉडिफिकेशन करता है, तो 40 इयर्स बैक वाली कार्स भी इनकी वैल्यू को रिटेन करती हैं। इसलिए आपको ये बाइक्स या कार एक ही बार खरीदनी पड़ती है, बार बार आपको अपग्रेड नहीं करना पड़ता क्योंकि आप ऑलरेडी अपग्रेडेड रहते हैं। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है दोस्तों ब्रांड की वैल्यू बनाने का, अपने ब्रांड की हाइप बनाना। आपने दोस्तों कई सारे मिथ सुने होंगे कि Rolls Royce खरीदने के लिए आपकी औकात देखी जाती है, आपका फाइनेंस देखा जाता है, आपकी पूरी फैमिली का बैकग्राउंड देखा जाता है। पर दोस्तों अगर आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमने इसके लिए एक सेपरेट वीडियो भी बनाया है कि क्या क्राइटेरिया होता है Rolls Royce की गाड़ी खरीदने का। तो इस तरीके से दोस्तों अपनी हाइप बनाना। रॉयल एनफील्ड अगर आप देखिए टेक्निकली बहुत ही इन्फीरियर बाइक है, पर अगर आप उस बाइक का हाइप देखेंगे तो वो मार्केट में बहुत ही ज़्यादा है। लोग उस बाइक को फॉलो नहीं करते बल्कि इस ब्रांड के भक्त बनते हैं। Rolls Royce का और रॉयल एनफील्ड के बीच का दोस्तों मैं आपको एक बहुत ही बेहतरीन रिलेशनशिप बताता हूँ। 2001 में दोस्तों जो बुलेट थी इनकी, उसकी कीमत थी पचपन हज़ार रुपये की। अगर किसी ने उस दिन वो बाइक ना खरीद कर पचपन हज़ार रुपये का शेयर खरीदा होता रॉयल एनफील्ड जो कि आयशर ब्रांड के द्वारा ओन की जाती है, तो पचपन हज़ार रुपये का अगर किसी ने शेयर खरीदा होता तो आज उसकी वैल्यू दोस्तों सात करोड़ रुपए बन जाती है। मतलब किसी ने 2001 में अगर बुलेट नहीं खरीदी होती और उसकी जगह पर उसने उस समय शेयर खरीदे होते तो आज वो Rolls Royce खरीद सकता था। अब दोस्तों हम आपको बताते हैं इसका एक Right to Shiksha फैक्टर। देखिए दोस्तों, अगर आपको भी अपनी brand value बनानी है तो ये ब्रांड क्या कर रहे हैं इससे आप बहुत अच्छा सीख सकते हैं। पहली बात, जहां पर भी आपकी ज़रूरत नहीं है, जो भी आपसे रेलेवेंट लोग नहीं हैं, आप उनसे इंटरफेयर ना करें, इनफैक्ट इंटरेक्ट ना करें। जितना ज़्यादा आप अपने आप को एक्सक्लूसिव रखेंगे उतनी बेहतर होती है दोस्तों आपकी वैल्यू। हम आपको बताना चाहेंगे दोस्तों कि इस तरीके से कई सारी जो सुपर कार्स हैं, लैम्बोर्गिनी, मसेराती, Rolls Royce, इसके ऊपर दोस्तों हमने कई सारे एक्सक्लूसिव वीडियो भी बनाए हैं कि कौन-कौन इन कार्स को ओन करते हैं। अब हम बताएंगे दोस्तों आपको Right to Shiksha फैक्टर। अगर आपने नोटिस किया हो दोस्तों, तो जब तक है जान मूवी में शाहरुख खान पूरी मूवी में रॉयल एनफील्ड बाइक लेकर घूम रहे हैं। इनफैक्ट सैफ अली खान ने तो एक मूवी bullet raja करके बनाई थी और इन दोनों ही केसेस में दोस्तों रॉयल एनफील्ड ने किसी भी एक्टर को, जबकि ये दोनों बहुत ही बड़े एक्टर हैं, इनमें से किसी भी एक्टर को कोई पेमेंट नहीं किया है। तो, तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि कितना भोकाल बना के रखा है इन ब्रांड्स ने। आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो हमारी बहुत पसंद आई होगी। इस तरीके से डिफरेंट एंगल हम लोग आपके सामने लेकर आते हैं। अगर आप हमें लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे तो हमें भी मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। बिल्कुल Out of the Box सोचकर आपके लिए वीडियो बना कर लाएंगे। प्लीज़ हमें सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत।